अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका babloo lahori. So Redmi Note 12 को काफ़ी दिन as a primary phone use करने के बाद आज इसका एक सिंपल और क्लियर review आपको देने वाला हूँ। दो वेरिएंट्स में ये फ़ोन पाकिस्तान में आता है, सिक्स वन टू एट वाले की प्राइस साठ हज़ार रुपया, एट वन टू एट वाले की प्राइस पैंसठ हज़ार रुपया। अच्छी बात यह है कि ये फ़ोन अपनी कंट्रोल्ड प्राइसेस के ऊपर मार्केट में बिक रहा है, इसकी ब्लैक मार्केट नहीं हो रही। बट क्वेश्चन ये है, क्या ये फ़ोन वर्थ it है अपनी प्राइस और अपने फीचर्स के हिसाब से, क्या ये आपको लेना चाहिए या फिर नहीं? आज के सिंपल से review में सब क्लियर करूंगा। और हाँ, video अच्छी लगे तो हमेशा की तरह लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना, और अगर चैनल पर नए हो, फर्स्ट टाइम मुझे देख रहे हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लेना, फ्यूचर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। बॉक्स कंटेंट में फ़ोन के साथ एक तैंतीस वाट का fast charger plus type A to C data cable और एक अच्छी क्वालिटी का सिलिकॉन प्रोटेक्टिव केस मिल जाता है। इस फ़ोन को यूज़ करते हुए जो बिल्ड क्वालिटी और इन एंड फील है वो मुझे बहुत बेटर लगी है। फ़ोन पतला है, ज़्यादा मोटा भी नहीं है, वन एटी फोर ग्राम के आसपास वेट है, तो मतलब होल्ड करने पे ना मतलब अच्छी वाली वाइब्स आती हैं इस फ़ोन को, नो डाउट। मैट फिनिश के अंदर है, बिल्ड इसकी पॉलीकार्बोनेट है, मतलब फील लाइक ग्लास आती है, बट एक्चुअल में ये पॉलीकार्बोनेट है। मैंने विदाउट केस चलाया, कोई भी विजिबल स्क्रैचेस नहीं है इस फ़ोन की बैक पे। उसके अलावा I P fifty three की रेटिंग भी है, वाटर और मतलब थोड़े बहुत छींटे वींटे उड़ेंगे तो वहाँ पे सर्वाइव कर जाएगा। हैप्टिक मोटर इन्होंने जो लगाई है वो प्रीमियम वाली नहीं है, टाइप करते हुए वाइब्रेशन वाली फील है, नॉर्मल से थोड़ी बेटर है। इस फ़ोन का जो सबसे प्लस पॉइंट मुझे लगा है वो इसका डिस्प्ले है। सिक्स पॉइंट सिक्स इंच का ये एक एमोलेड डिस्प्ले है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ की वजह से काफ़ी स्मूथ फील देता है ये। इनकी यूआई में रिफ्रेश रेट को कंट्रोल करने के लिए ऑटो स्विच का ऑप्शन नहीं होता, या तो आप वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ यूज़ करोगे या फिर आप सिक्सटी हर्ट्ज़ यूज़ करोगे। मैंने इसको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ पे रख के एक्सपीरियंस किया तो ओकेजनली थोड़ा बहुत कहीं पे जिटर आ गया यूआई में स्वाइप या स्क्रॉलिंग करते हुए, लेकिन ओवरऑल स्मूथ एक्सपीरियंस है। और मज़े की बात मुझे ये लगी है कि कंटिन्यूस वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ पे यूज़ करते हुए इसने बैटरी ड्रेन नहीं की, मतलब बैटरी पे कोई नेगेटिव इंपैक्ट नहीं है इसके। बड़ी बैटरी है इसकी, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ के साथ यूज़ करते हुए मेरे मॉडरेट यूज़ जो नॉर्मल से थोड़ा हैवी होता है, जिसमें मैं डेटा कनेक्शन भी यूज़ करता हूँ, हॉटस्पॉट, डाउनलोडिंग, इस तरह की चीज़ें चल रही होती हैं, तो उसमें भी स्टिल इसने मुझे डेढ़ दिन का बैटरी बैकअप दिया है। और इसका जो तैंतीस वाट का जो चार्जर है वो ज़ीरो टू हंड्रेड इस डिवाइस को एक घंटा सात मिनट के आसपास फुल चार्ज कर देता है, जो I think अच्छी बात है। वीडियो वॉचिंग जो एक्सपीरियंस है इस फ़ोन के डिस्प्ले का वो काफ़ी बेटर है। एच डी आर का सपोर्ट नहीं है आल्दो, लेकिन वाइड वन एल वन का सपोर्ट मिल जाता है, तो नेटफ्लिक्स वगैरह फुल एच डी में आप स्ट्रीम कर पाओगे इस फ़ोन के ऊपर। उसके अलावा सिक्योरिटी के लिए साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर दिया है। शाओमी, redmi कभी भी एमोलेड लगा कर भी डिस्प्ले के अंदर नहीं देता फिंगरप्रिंट सेंसर, क्योंकि थोड़ी कॉस्ट कटिंग करनी होती है। और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर की भी जो स्पीड है ना वो मुझे इतनी फास्ट नहीं लगी, आल्दो एक्यूरेट ज़रूर है लेकिन फास्ट नहीं है। मी you skin की वजह से ना स्लो एनिमेशन काफ़ी स्लो है उसकी।
आउटडोर में मैंने तेज़ रोशनी में इस फ़ोन को यूज़ करके देखा, काफ़ी ब्राइटर पैनल है, तो विजिबिलिटी को लेकर वहाँ पे कोई भी इश्यूज़ नहीं आते। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले जो है Xiaomi के इन कैटेगरी के जो फ़ोन या थोड़ी ऊपर भी चले जाओ तो आपको 10 सेकंड्स वाला ही गेम मिलती है। और एक जो डाउनग्रेड मुझे लगा ना इस फ़ोन के अंदर, वो इसकी स्पीकर क्वालिटी को लेके है। नीचे आपको एक सिंगल मोनो स्पीकर देखने को मिलता है। अब Redmi Note 11 में इन्होंने स्टीरियो सेटअप दिया था, ऑल्दो वो हाइब्रिड स्टीरियो सेटअप ही होता है जिसमें 30% वॉइस ऊपर से आती है एयरपीस में, मेन स्पीकर नीचे होता है उसमें। तो यहाँ पे भी लगा देते भाई, यहाँ पे क्यों डाउनग्रेड कर दिया। सिंगल स्पीकर के हिसाब से वैसे तो आवाज़ ठीक आ जाती है, बट स्टीरियो सेटअप वाली जो कमी है ना वो फील होती है इस फ़ोन में। तो स्पीकर सेटअप को इनको डाउनग्रेड नहीं करना चाहिए था, इनको स्टीरियो सेटअप यहाँ पे देना चाहिए था, चाहे हाइब्रिड स्टीरियो सेटअप ही देते। देखो कॉल क्वालिटी इसकी काफ़ी बेटर है, ऊपर सेकंड माइक दिया हुआ है नॉइस कैंसिलेशन के लिए, तो क्लैरिटी अच्छी जाती है अगले बंदे को। कॉल रिकॉर्डिंग के लिए गूगल डायलर है, वो गूगल वाली आंटी अगले बंदे को बता देती है। उसके अलावा इस फ़ोन में एनएफसी का जो सपोर्ट है वो देखने को नहीं मिलता। 4G प्लस का सपोर्ट ऑल्दो इस फ़ोन में मैंने नहीं देखा, लेकिन 4G LTE के ऊपर जो डेटा कनेक्शन की स्पीड्स हैं वो काफ़ी अच्छी आ जाती हैं। उसके अलावा वोल्टी जो है, वॉइस ओवर LTE, उसका सपोर्ट इस फ़ोन में अवेलेबल है। लेकिन वाईफाई कॉलिंग का जो सपोर्ट है, जो वो वाईफाई है, वो नहीं नज़र आया मुझे इस फ़ोन में। और जो परफॉर्मेंस है ना, इस पर मैं कहूँगा redmi का बिल्कुल भी फोकस नहीं है। एक टाइम था अच्छे हार्डवेयर भी देते थे फ़ोन में, अब एक टाइम है कि प्राइस हाई करते जाते हैं लेकिन हार्डवेयर पे फोकस कोई नहीं है। इसमें स्नैपड्रैगन 685 है, जो आई थिंक इतना मज़े का हार्डवेयर नहीं है, मतलब पावर एफिशिएंसी तो देता है लेकिन पावर नहीं देता सही से यूज़र को यूज़ करने के लिए। Redmi Note 11 में 680 था स्नैपड्रैगन का, उसमें भी यूज़र परफॉर्मेंस को लेकर कंप्लेन कर रहे थे। जैसे जैसे फ़ोन पुराना होता है ना, स्टोरेज भी आप फुल करते जाते हो तो फिर प्रॉब्लम वहाँ से स्टार्ट होती है। अभी जितना मैंने इसको यूज़ किया है, डे टू डे जो रूटीन टास्क हैं, थोड़े से हैवी टास्क भी हैं, उनको ठीक ही हैंडल कर रहा है। कोई मेजर हैंग लैग के रोले नहीं है इस फ़ोन के अंदर, लेकिन चिपसेट इतना मज़े का नहीं है भाई। और दूसरा, गेमिंग के शौकीन हजरात दूर दूर से ही गुजर जाना इस फ़ोन के, आपने इस फ़ोन की तरफ नहीं देखना। मैंने जो टाइटल खेले हैं यहाँ पे, पबजी खेली है, उसके जो ग्राफिक्स हैं स्मूथ के साथ हाई बैलेंस के साथ मीडियम पे आ जाते हैं। और इन ग्राफिक्स को देख के मैं तो कट लिया, मतलब मैंने तो गेम ही बंद कर दी भाई, क्या खेलें 40 एफ पी एस से नीचे क्या गेम प्ले मिलेगा। उसके बाद मैंने इसके ऊपर क्रिकेट की गेम खेली है, वो भी हाई ग्राफिक्स पे हैंडल नहीं करता, तो बिल्कुल मीडियम ग्राफिक पे रख के खेलनी पड़ती है। और तीसरी गेम मैंने call of duty खेली है, वो भी बिल्कुल लो लो विद हाई ग्राफ, अपना हाई फ्रेम रेट के साथ ना, लो ग्राफिक्स, तो मतलब वो चल जाती है, लेकिन गेमिंग सेंट्रिक हार्डवेयर इस फ़ोन के अंदर नहीं है। आई थिंक अगर redmi ने, Xiaomi ने गलती करके कोई स्नैपड्रैगन 700 सीरीज़ का हार्डवेयर लगा दिया होता तो ये फ़ोन मार्केट में आग लगा देता। लेकिन स्नैपड्रैगन 685 से ना परफॉर्मेंस को लेके वो जो मज़ा यूज़र को रिक्वायर होता है ना इस रेंज के यूज़र को, वो नहीं मिल पाएगा इस फ़ोन में। सॉफ्टवेयर इस फ़ोन में एंड्रॉयड 13 मिलता है आउट ऑफ द बॉक्स, जिसके ऊपर इनकी MIUI स्किन रन करती है। फ़ोन को बॉक्स में से निकालने के बाद सेटअप करोगे तो अच्छा खासा ब्लॉटवेयर आपको वेलकम करता है। इनकी थर्ड पार्टी ऐप्स हैं या फर्स्ट पार्टी ऐप्स हैं, उनको अनइंस्टॉल करना, डिसेबल करना, मतलब एक ऑपरेशन क्लीन अप करना पड़ता है, फिर कोई यूआई का एक्सपीरियंस थोड़ा सा निकलती है शक्ल उसकी। और दूसरा जेस्चर एनिमेशंस वगैरह पे कोई फोकस नहीं है, मतलब ऐप ओपनिंग क्लोजिंग की जो एनिमेशंस होती हैं वो भी बिल्कुल ज़ीरो हैं। अपडेट्स वगैरह देने में भी Xiaomi वालों का, redmi वालों का साबुन काफ़ी स्लो है, मतलब लेट अपडेट पुश करते हैं और अगर कोई अपडेट पुश करते हैं उसे सिस्टम स्टेबिलिटी इंप्रूव होने के बजाय कोई नया कट्टा खुल जाता है, मतलब कोई नया बग आ जाता है उसके अंदर। तो यूज़र जो है ना Xiaomi का, redmi का, पोको का, वो इनके यूआई की वजह से बड़ा परेशान है और ये ट्रस्ट लूज़ करते जा रहे हैं, यूआई पे फोकस नहीं कर रहे। इस फ़ोन को अभी तक जितना मैंने यूज़ करके एक्सपीरियंस किया, यहाँ पे अभी स्टिल कोई ऐसा बग नोटिस तो नहीं हुआ जो मैं हाईलाइट करूँ, बट यस यूआई को थोड़ा सा देखने की, ध्यान देने की ज़रूरत है Xiaomi को। देखो कैमरास की तरफ आता हूँ, बैक पे ट्रिपल सेटअप है, 48 प्राइमरी है, 8 का अल्ट्रा वाइड है, 2 का मैक्रो सेंसर है। ये डे टाइम की फोटोज़ आप देख रहे हो, मेरी एक्सपेक्टेशन थी कि मज़ा आएगा बट मज़ा नहीं आया। ह्यूमन सब्जेक्ट की फोटोज़ डे लाइट, अच्छी डे लाइटिंग कंडीशन में फोटो कैप्चर करने के बाद जूम करके देखते हो तो फोटो सॉफ्ट सॉफ्ट हैं, डिटेल्स उसके अंदर नहीं है, बैकग्राउंड का जो एक्सपोजर है उसको बहुत ज़्यादा ब्लोन आउट कर जाता है, मतलब बैलेंस नहीं करता, हाईलाइट्स ब्लोन आउट रहती हैं इसकी। एच डी आर मोड को ऑन भी किया हुआ था, लाइट को कंट्रोल नहीं कर पा रहा था ये अपनी पोस्ट प्रोसेसिंग से, तो मज़े की नहीं, नहीं है फोटोग्राफी। अगर कुछ अदर ऑब्जेक्टिव फोटोज ट्राई करता हूँ तो वहाँ पे कुछ ऐसी डिटेल प्रोड्यूस कर भी रहा था, लेकिन मज़े की जो फोटोग्राफी है ना, जो स्पार्क है मज़े का, वो मुझे इसके अंदर नहीं मिल रहा था। और जब मेन कैमरा कुछ नहीं करा तो 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड इसका झग मारेगा वहाँ पे, वो भी बड़ी सॉफ्ट सी फोटोज़ ले रहा था, उसके अंदर भी डिटेल्स नहीं थी। और 2 मेगापिक्सल जो मैक्रो है ना उसकी फ़ोटो ट्राई करने की मेरे अंदर हिम्मत नहीं पड़ी। वीडियोग्राफी जो है वो भी मैक्सिमम टेन एटी पी थर्टी एफ तक है, कोई सिक्सटी एफ पी एस, कोई इससे ऊपर की रिकॉर्डिंग है नहीं। और जो है इसके अंदर अवेलेबल उसमें ई आई एस तो रखा हुआ है, दुनिया नहीं इतनी हिलती, लेकिन जिटरी टाइप की वीडियोज़ है, मज़ा नहीं है वीडियोग्राफी के अंदर। और रात के टाइम इसके कैमरा यूज़ करने के वैसे ही काबिल नहीं है। नाइट मोड इन्होंने सिर्फ बैक कैमरा के अंदर दिया हुआ है, फ्रंट पे नाइट मोड नहीं है, तो बैक कैमरा पे भी वो काम करता ही नहीं है। कुछ फोटो आप लेते हो नाइट मोड, अगर नाइट मोड के थ्रू नाइट सीन की थोड़ा ब्राइट कर देता है, डिटेल्स को मेंटेन इतना करता नहीं, सॉफ्ट फोटो रहती है और काफ़ी नॉइसी सी इमेज रहती है। तो यस, ना दिन में कैमरा मज़े के लगे ना रात में इसके मज़े के लगे। फ्रंट सेल्फी पे आओ 13 मेगापिक्सल है और यहाँ पे भी जो लाइट कंट्रोल है बहुत टेरेबल किस्म का है। फोटोज़ में आप देख सकते हो, मतलब फेस पे तो डिटेल्स कुछ हद तक मेंटेन कर रहा है, लेकिन बैकग्राउंड के अंदर लाइट क्लाउडी वेदर है भाई, कोई धूप भी नहीं निकली हुई, फिर भी मज़ा नहीं है इसकी मतलब फोटोग्राफी में। फ्रंट कैमरा से फोटो लेते हुए जो इसकी पोस्ट प्रोसेसिंग है उससे जो एक्सपोजर है उसको बैलेंस करने के बजाय, बैकग्राउंड में लाइट कंट्रोल करने के बजाय ना उसको और ज़्यादा ओवर एक्सपोज कर देता है अपनी पोस्ट प्रोसेसिंग से। और वीडियोग्राफी दुनिया भी हिल रही है, कोई ई आई एस नहीं है, और एक्सपोजर आप देख सकते हो वीडियो के अंदर, इसी के कैमरा की वीडियो है टेन एटी पी थर्टी एफ के अंदर।
तो भाई देखो, अगर आप कैमरा के लिए फ़ोन लेना चाहते हो, Redmi Note 12 की तरफ देख रहे हो ना, तो ये डिसीजन आपको चेंज कर लेना चाहिए, ये फ़ोन कैमरास के लिए नहीं बना। अब देखो, मैंने हर चीज़ आपको एक्सप्लेन कर दिया Redmi Note 12 की, लेकिन स्टिल अगर आपके माइंड में कन्फ्यूजन है ना तो मैं उसको मजीद क्लियर करता हूँ। मैंने प्रोज एंड कॉन्स में डिवाइड कर दिया इस फ़ोन को। जो कॉन्स वाली साइड पे मैंने पॉइंट मेंशन किए हैं ना, उन पर ज़रा ध्यान देना। अगर उन पॉइंट से आपको फ़र्क नहीं पड़ता, और जो मेरी वीडियोस स्पेशली यूज़र देखते हैं ना, वो स्पेसिफिकेशन कॉन्शियस बंदा है, वो साठ हज़ार रुपये अगर लगा रहा ना, तो फिर उसको गेमिंग वाली साइड पे भी, उसको कैमराज वाली साइड पे उसको एक बैलेंस डिवाइस चाहिए। फिर उसमें आपके पास किट फ़ोन्स आ जाते हैं, उसके में आपके पास लोकल वाली जो यूज़ फ़ोन है, सैमसंग E fifty to S आ जाता है साठ सत्तर हज़ार रुपये की रेंज के अंदर, स्टिल अगर अच्छी कंडीशन में मिलता है तो बहुत बेटर ऑप्शन है। रेनो सिक्स आ जाता है, उसके अलावा पोको एफ थ्री आपको मिल जाता है, और भी मतलब यूज्ड में लोकल वाली ऑप्शन मिल जाती हैं। किट फोन्स में आते हो तो Pixel four A five G official approve वाला मिल जाता है। तो कैमरा पिक्सल फ़ोन के आपको पता है किस लेवल पे होते हैं। L G V sixty gaming के लिए पॉपुलर किट फ़ोन है, एक्सपीरिया फाइव मार्क टू आ जाता है, मोटो मोटोरोला एज प्लस के फ़ोन्स आ जाते हैं। मतलब ये वो किट फ़ोन्स हैं जो पैसों के हिसाब से ना मसाला पूरा देते हैं। अगर आपको कौन से फ़र्क नहीं पड़ता, आपको गेमिंग नहीं करनी है, आपको कैमरा के लिए फ़ोन नहीं चाहिए, साठ हज़ार रुपये आपको सिर्फ और सिर्फ बॉक्स पैक फ़ोन पे लगाना है और नॉर्मल सा यूज़ है, डिस्प्ले पे मल्टीमीडिया कंटेंट टाइप आप देखते हो, ज़्यादा हैवी यूज़र नहीं हो, उसी सूरत में आप इस फ़ोन की तरफ देख सकते हो। अदरवाइज़ मैं कोई ज़्यादा खुश नहीं हूँ इस फ़ोन से, जो मेरा एक्सपीरियंस रहा इस फ़ोन के साथ। I hope कि आपको चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।